ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल JIWAN JINE KI KLA में। आइए आज के इस एपिसोड के माध्यम से जानते हैं, धन समृद्धि और खुशहाली चाहिए तो धनतेरस के दिन कुछ एक ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें नहीं खरीदना चाहिए, अशुभ होती हैं। जी हाँ, धनतेरस का दिन धन समृद्धि और खुशहाली की प्राप्ति के लिए बेहद शुभ होता है। इस दिन कुछ विशेष धातुओं और चीज़ों को खरीदना शुभ माना जाता है, जिससे साल भर घर में बरकत बनी रहती है। लेकिन कुछ एक ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें धनतेरस के दिन अगर आप खरीदते हैं तो आपको नुकसान होता है, साल भर मुश्किलें झेलनी पड़ती हैं। जैसे कि स्टील के बर्तन। जी हाँ, वैसे तो कई लोग धनतेरस पर स्टील के बर्तन खरीदते हैं, ये बिल्कुल गलत है। इस शुभ दिन स्टील के बर्तन कभी नहीं खरीदने चाहिए। स्टील धातु राहु की कारक है, जो घर में लाना शुभ नहीं माना जाता है। इस दिन प्राकृतिक धातुएं ही शुभ होती हैं, जबकि स्टील मानव निर्मित धातु है। इसके अलावा एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम पर भी राहु का प्रभाव होता है, अतः इसे घर में लाना एवं सजा करके रखना अशुभ एवं दुर्भाग्य का सूचक माना जाता है धनतेरस के दिन। इसके अलावा इसमें खाना पकाना भी शुभ नहीं होता है। इसके अलावा लोहा, ज्योतिष में लोहे को शनि का कारक माना गया है, अतः इस शुभ दिन लोहे की वस्तुएं घर में लाना शुभ नहीं माना जाता है। धारदार हथियार भी आपको घर में नहीं लाना चाहिए धनतेरस के दिन। इसके अलावा प्लास्टिक, धनतेरस के दिन प्लास्टिक की वस्तुएं खरीदना अशुभ माना जाता है, क्योंकि ये स्थायित्व और बरकत में कमी लाती हैं। इसके अलावा चीनी, इस दिन चीनी की बनी हुई वस्तुएं, जिसे चीनी मिट्टी बोलते हैं, अशुभ होती हैं। चीनी की चीज़ें लंबे समय तक सुरक्षित एवं स्थायी नहीं होती हैं, अतः इनसे घर में बरकत की कमी होती है। इसके अलावा कांच, जी हाँ, धनतेरस के शुभ अवसर पर आप कांच या शीशे का बना हुआ सामान भी बिल्कुल न खरीदें, क्योंकि शीशे का संबंध भी राहु से होता है, जो घर की शुभता में कमी करता है। अन्य दिनों में आप खरीद सकते हैं, लेकिन धनतेरस के दिन आप इन वस्तुओं को न खरीद करके घर लाएं, नहीं तो घर में बरकत की जगह पर मुश्किलें आती हैं। तो ये आज का एपिसोड रहा आप सभी के लिए। अगर आप जानना चाहते हैं कि धनतेरस को क्या खरीदें तो इसी चैनल पर एपिसोड आपके लिए पड़ा हुआ है, जो कि आपके लिए काफ़ी शुभ होगा। हमने आपकी राशि के अकॉर्डिंग भी बताया हुआ है कि आपकी राशि के अकॉर्डिंग क्या चीज़ खरीदें तो आपको पूरे साल तक बरकत मिलेगी, या फिर वैसे भी नॉर्मली भी बताया हुआ है सभी के लिए कॉमन भी कि किन चीज़ों की खरीदारी बेस्ट होती है धनतेरस के दिन। ये आज की वीडियो रही। ऐसी ही वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट भी जरूर किया करें ताकि अन्य लोगों को भी इसका लाभ मिलता रहे। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। विदा लेते हैं इस एपिसोड से, जुड़ेंगे नए एपिसोड में। तब तक आप सभी खुश रहें, आनंदित रहें, प्रेम से बोलें हर हर महादेव, जय माँ लक्ष्मी।